नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं प्रारूपण क्या है, प्रारूपण की विशेषताएं कौन-कौन सी हैं। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली वीडियो। चलिए शुरू करते हैं। हिंदी में प्रारूप लेखन को आलेखन, प्रारूपण, प्रालेखन, मसौदा लेखन आदि के नाम से जाना जाता है। मतलब प्रारूपण के कई नाम हैं। इसे आलेखन भी कहा जाता है, प्रालेखन भी, मसौदा लेखना भी और प्रारूपण भी कहा जाता है। यह शब्द अंग्रेजी के ड्राफ्टिंग शब्द का पर्याय है। किसी कार्यालय में कोई पत्र प्राप्त होता है तो उसका उत्तर देने के लिए पत्र का एक मसौदा अर्थात कच्चा रूप तैयार किया जाता है। मतलब किसी भी सरकारी कार्यालय में जब कोई पत्र प्राप्त होता है, कोई प्रश्न पूछा जाता है पत्र के द्वारा, तो उसका उत्तर देने के लिए एक मसौदा अर्थात कच्चा रूप तैयार किया जाता है। और जब तक इस मसौदे पर उच्च अधिकारी का अनुमोदन नहीं लिया जाता, मतलब उच्च अधिकारी की स्वीकृति उस मसौदे पर नहीं मिल जाती, तब तक वह प्रारूप कहा जाता है। और मसौदे पर अनुमोदन के बाद ही वह पत्र बन जाता है और उसे भेजा जाता है। इसका अर्थ यह हुआ कि जब किसी सरकारी कर्मचारी में कोई पत्र आता है तो सरकारी अधिकारी उस पत्र का उत्तर देने के लिए एक मसौदा तैयार करते हैं, कच्चा रूप तैयार करते हैं और उस कच्चे रूप पर, मसौदे पर जब तक उच्च अधिकारियों की स्वीकृति नहीं मिल जाती तब तक वह प्रारूप रहता है और जब उस पर स्वीकृति मिल जाती है, अनुमोदन हो जाता है उसका, तो वह पत्र बन जाता है। दूसरे शब्दों में, कार्यालय में जब किसी व्यक्ति, संस्था या किसी अन्य कार्यालय, मंत्रालय का कोई पत्र लिखा जाता है, जब किसी मंत्रालय को, किसी संस्थान को या किसी व्यक्ति को सरकारी कार्यालयों से पत्र लिखा जाता है तो उससे पहले उस पत्र का कच्चा रूप तैयार किया जाता है। पत्र का यह कच्चा रूप ही प्रारूपण कहलाता है। फिर इस प्रारूपण को उच्च अधिकारी को दिखाया जाता है और उच्च अधिकारी की स्वीकृति के बाद पत्र जो है वो अंतिम रूप ले लेता है। अब पढ़ते हैं इस प्रारूपण की विशेषताएं क्या-क्या होनी चाहिए या क्या-क्या हैं। पहली विशेषता है पूर्णता। प्रारूप का पूर्ण होना आवश्यक है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि हमें प्रारूप में कुछ समझ न आए, मतलब कोई बातें छूटनी नहीं चाहिए, बीच में ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए कि हमें प्रारूप समझ में ना आए। सभी बातें प्रारूप में पूर्ण रूप से स्पष्ट होनी चाहिए। उसमें सभी सूचनाएं, संदर्भ, निर्देश, पत्र क्रमांक, तिथि आदि होनी चाहिए। कहीं पर भी कोई अपूर्णता नहीं होनी चाहिए। दूसरी बात है सटीकता होनी चाहिए। प्रारूपण को बिल्कुल सटीक होना चाहिए, फालतू की बातें उसमें बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। जितना पूछा गया उतना ही हमें बताना होता है। इसके सटीक होने का कारण यह है कि अधिकारियों एवं कर्मचारियों की छोटी सी गलती भी दंडात्मक मानी जाती है। प्रारूपण पूरी सावधानी के साथ तैयार किया जाना चाहिए, क्योंकि अगर छोटी सी भी गलती हो जाती है, कोई पॉइंट छूट जाता है या पॉइंट गलत लिख दिया जाता है, तो इससे अधिकारियों को दंड भी मिल सकता है।
अगली विशेषता है सत्यता। सभी प्रारूपण में सत्यता का होना आवश्यक है। ये तथ्य पर आधारित होने चाहिए। इनमें कल्पना का समावेश नहीं होना चाहिए। यदि इन प्रारूपण में कोई भूल हो जाती है तो संबंधित अधिकारियों को कठिनाइयों में डाल सकता है। मतलब जब प्रारूपण आप लिखेंगे तो उस प्रारूपण में सत्यता होनी चाहिए, कोई भी कल्पना पर आधारित चीज़ नहीं लिखी जा सकती। यदि इनमें भूल हो जाती है, जो जिस जिसने भी प्रारूप तैयार किया है उस अधिकारी को कई कठिनाइयों का सामना कर सक करना पड़ सकता है। शिष्टता होनी चाहिए। प्रारूपण में शिष्टता का पूरा ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि ये सरकारी अधिकारियों द्वारा लिखे जाते हैं कार्यालयों में, तो इसमें शिष्टाचार जो है वो पत्र का आवश्यक गुण होना चाहिए। संक्षिप्तता, प्रारूपण संक्षिप्त होना चाहिए, किसी प्रकार का अनावश्यक वर्णन उसमें नहीं होना चाहिए। जो बात पूछी गई है बस वही बतानी है, फालतू की कहानी इसमें नहीं लिखनी। जितना पूछा गया बस वही संक्षिप्त रूप में हमें उत्तर देना होता है। अगली विशेषता है कि इसमें नियमों का पालन होता है। सरकारी पत्रों के प्रारूपण तैयार करने की कुछ विशिष्ट नियम होते हैं जिनका अनुपालन आवश्यक होता है। जो सरकारी विभाग होते हैं उनका उत्तर देने का जो एक तरीका है, मसौदा तैयार करने का एक तरीका है, नियम है, और उन नियमों के अनुसार ही हमें ये प्रारूप तैयार करना होता है। औपचारिकता, प्रारूपण लिखते समय औपचारिक शब्दों का प्रयोग किया जाता है। अब क्योंकि ये अपने सगे संबंधियों को लिखे जाने वाले पत्र नहीं हैं, अधिकारियों, उच्च अधिकारियों या किसी के पत्र का उत्तर देने के लिए लिखे गए पत्र हैं, तो इसलिए इसमें औपचारिक शब्दों का ही प्रयोग किया जाता है। इसमें व्यक्ति सूचक शब्दों अथवा निकटता वाले शब्दों का प्रयोग नहीं किया जाता। तथ्यपरक, प्रारूपण स्पष्ट और संदेह रहित होना चाहिए। इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं होना चाहिए, कहीं पर कुछ भी ऐसा नहीं होना चाहिए जिससे संदेह उत्पन्न हो, शक हो। इसमें पूर्ण आदेशों, तिथियों का पूर्ण विवरण होना चाहिए जिससे प्रारूपण के विषय में वस्तु स्थिति स्पष्ट रहे। अगली विशेषता है उचित रूपरेखा। प्रारूपण की रूपरेखा उचित तरीके से होने चाहिए जो सरकारी तंत्र के अनुसार होता है। सरकारी तंत्र में लिखा होता है कि प्रारूपण कैसे तैयार किया जाता है और उसी के अनुसार इसकी रूपरेखा होनी चाहिए। भाषा, प्रारूपण में भाषा का अधिक महत्व है। अपनी बात पूर्ण और स्पष्ट रूप से कहने के लिए भाषा पर अधिकार होना आवश्यक है। जब तक हमें भाषा पर अधिकार नहीं होगा तब तक हम बात को सही ढंग से नहीं कह पाएंगे, इसलिए प्रारूपण में भाषा पर अधिक अधिकार होना चाहिए और भाषा का पूर्ण महत्व इसमें होता है। तो दोस्तों, आपको पता है कि प्रारूपण किसे कहते हैं? अब प्रारूपण किसी पत्र का उत्तर देने के लिए अधिकारियों द्वारा एक मसौदा तैयार किया जाता है, कच्चा पत्र, कच्चा रूप तैयार किया जाता है, जिस पर उच्च अधिकारी जब तक मोहर नहीं लगाते, अपनी स्वीकृति नहीं देते, तब तक तो वह मसौदा रहता है, प्रारूपण रहता है। लेकिन जब उच्च अधिकारी की स्वीकृति मिल जाती है तो वह क्या बन जाता है? पत्र बन जाता है। और इसकी अनेक विशेषताएं हैं, जैसे इसका सटीकता होनी चाहिए, पूर्णता होनी चाहिए, सत्यता पर आधारित होना चाहिए, इसमें शिष्टता का प्रयोग होना चाहिए, संक्षिप्तता होनी चाहिए, सरकारी नियमों का पालन होना चाहिए, औपचारिक शब्दों का प्रयोग होना चाहिए, तथ्यपरक होना चाहिए, उचित रूपरेखा होनी चाहिए, भाषा पर भी उचित अधिकार होना चाहिए। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।